हेलो, गुड इवनिंग, मैं Pawan Rao, YouTube channel maths with Pawan Rao में आज आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ ट्रिग्नोमेट्री। आज नहीं, हम लोग कल से शुरुआत करेंगे ट्रिग्नोमेट्री की। आज हम लोग छोटी-छोटी बातें करेंगे ट्रिग्नोमेट्री के बारे में। जैसा काफ़ी दिन से आप लोगों को इंतज़ार था कि सर ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दो, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा दो, तो इंतज़ार आपका ख़त्म हुआ और कल की क्लास से हम लोग ट्रिग्नोमेट्री की शुरुआत करेंगे। हेलो, मैं Pawan Rao Unacademy learning app पर भी एजुकेटर हूँ। आप लोग अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करके वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर कुछ मैंने अर्थमेटिक के टॉपिक्स डाले हैं जो आप लोग वहाँ से पढ़ सकते हैं। ओके, थैंक यू. आज की क्लास का हमारा डिस्कशन ये होगा कि ट्रिग्नोमेट्री हमें पढ़नी कैसे है, कैसे हम लोग जो मैं पढ़ाऊँ उसको कैसे आप लोग पढ़ो ताकि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आए। जैसे मैंने आप लोगों को ज्योमेट्री पढ़ाया है, जैसे मैंने आपको मेंसुरेशन पढ़ाया है, आप लोगों को सही तरीके से और अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर मेरे साथ-साथ आप लोग पढ़ोगे, डेली जो मैं कुछ आप लोगों को पढ़ाऊँ वही अगर आप लोग साथ-साथ पढ़ोगे तो आपको ट्रिग्नोमेट्री भी पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। और जितने भी क्वेश्चंस होंगे ट्रिग्नोमेट्री के वो आप लोग खुद ही सोल्व करोगे, चाहे कितना भी टफ क्वेश्चंस आ जाए। मेरा काम है कि मैं आपको कोई भी टॉपिक जो है उसका पूरा बेसिक, पूरा कंटेंट प्रोवाइड करूँ, जिससे आप लोगों का बेसिक स्ट्रॉन्ग हो। और जैसे ही बेसिक स्ट्रॉन्ग होगा आप लोग अपने आप क्वेश्चंस करने की कोशिश करोगे। इसमें किस किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे के सारे मैं आप लोगों को करवाने की कोशिश करूंगा। इसी में मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा मिनिमम मैक्सिमम, ये आठ पॉइंट होंगे अपने, टोटल आठ पॉइंट होंगे। अगर आप लोग 2016 तक के पेपर देखोगे मेंस के, तो टोटल आठ में से प्रत्येक पॉइंट में से एक एक क्वेश्चन पूछा जाता था। किसी भी एक पॉइंट से दो क्वेश्चन पूछ ले तो नौ हो जाते थे, दो पॉइंट से दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते थे तो अपने पास क्वेश्चंस हो जाते थे दस। अब की बार अगर हम लोग बात करें 2017 मेंस की अगर बात करें तो 10 क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसके तीन क्वेश्चन जो मैं एच पॉइंट पढ़ाऊंगा, हाइट एंड डिस्टेंस जो हम लोग बोलते हैं एच पॉइंट को, हाइट एंड डिस्टेंस, उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये तीन क्वेश्चन कौन से पूछे गए थे प्रत्येक पेपर में। तो हाइट एंड डिस्टेंस तो आप लोग मतलब कोई टेंशन मत करो, हाइट एंड डिस्टेंस का तो प्रत्येक क्वेश्चन 10 से 12 सेकंड में आप लोग खुद करोगे मेरे पढ़ाने के बाद, ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अलग से तरीका है, अलग ट्रिक्स हैं, मैं आप लोगों को खुद को बताऊंगा कि हाइट एंड डिस्टेंस का, और सब कुछ नहीं कि इस क्वेश्चन के लिए ये रट लो फॉर्मूला, इसके लिए ये फॉर्मूला रट लो, इसके लिए ये फॉर्मूले मैं नहीं रटवाऊंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को समझाऊंगा। और पूरा बेसिक समझने के बाद हाइट एंड डिस्टेंस का कोई भी क्वेश्चन आ जाए उसको देखना आप लोग खुद ही दस बारह सेकेंड में सोल्व करोगे।
हर टॉपिक पढ़ने का एक अलग तरीका होता है। मैंने ज्योमेट्री मेंसुरेशन आपको पढ़ाया, उसके बाद अर्थमेटिक के आपको टॉपिक्स पढ़ाए। अर्थमेटिक पढ़ने का तरीका अलग होता है, एडवांस मैथ्स पढ़ने का तरीका थोड़ा सा अलग होता है। तो अपने पास यहाँ पर बात करते हैं हम लोग ट्रिग्नोमेट्री की। देखो जो भी टॉपिक मैं पढ़ाऊँ मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन ट्रिग्नोमेट्री जो टॉपिक है उसमें क्लास में जब मैं ऑफलाइन क्लासेज में भी लेता हूँ तब थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आती है कि कुछ लोग मैथ्स बैकग्राउंड से होते हैं और कुछ लोग मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं होते। जो लोग मैथ्स बैकग्राउंड से हैं ये ध्यान रखना, SSC के सिलेबस का सबसे आसान टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्री, सबसे आसान टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्री, ध्यान रखना। और इम्पोर्टेंट तो है ही, लेकिन आसान भी है। आसान क्यों है? जितने भी लोग मैथ्स बैकग्राउंड से हैं, जितने लोग मैथ्स बैकग्राउंड से और मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो अभी आप लोग कमेंट करना, मुझे आप लोग ये बताइए क्या आपने ऐसा देखा है क्या कि हम लोग अर्थमेटिक मैथ्स जैसे परसेंटेज है, सी I S I है, प्रॉफिट एंड लॉस है, क्या देखा है क्या कि हम लोग लाभ और हानि का क्वेश्चन फर्स्ट ईयर में कर रहे थे? जो मैथ्स बैकग्राउंड से वो बताओ। या हम लोग ट्वेल्थ क्लास में कर रहे थे आ, कोई भी क्वेश्चन, जैसे हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे ट्वेल्थ क्लास में कंपाउंड इंटरेस्ट का, चक्रवर्ती ब्याज का क्वेश्चन क्या किया है क्या ट्वेल्थ में या इलेवंथ में या कहीं फाइनल में जाकर आप लोग क्वेश्चन कर रहे हो कि यहाँ से यहाँ तक अपने पास टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन किया हो? नहीं। जितना भी अर्थमेटिक मैथ्स हो सकता है वो कंप्लीट अर्थमेटिक मैथ्स जो है वो टेंथ स्टैंडर्ड तक हो सकता है। तो एग्जाम और अपना जो सिलेबस है वो टेंथ लेवल का है, तो एग्जामिनर अर्थमेटिक मैथ्स से जितना चाहे उतना अच्छा क्वेश्चन बना सकता है। आप लोग क्लेम नहीं कर सकते कि आउट ऑफ सिलेबस आ गया। अपना जो सिलेबस है SSC, CDS और रेलवे का वो टेंथ स्टैंडर्ड ही है। तो अपने पास, और आपने ट्रिग्नोमेट्री जो मैथ्स बैकग्राउंड से हैं वो मुझे बताइए, ट्रिग्नोमेट्री सबसे पहले देखी कहाँ कहाँ से थी आपने? नाइन्थ में देखी थी या टेंथ में देखी थी? और जितनी भी हायर ट्रिग्नोमेट्री है वो अपर क्लासेज में है और वहाँ से क्वेश्चंस अपने सामने आ नहीं सकते, सिर्फ टेंथ स्टैंडर्ड से ही आ सकता है। तो जितने भी पॉइंट होंगे, मैं तो आपका बेसिक क्लियर करने के लिए एक बात ध्यान रखना, मैं हमेशा हर चीज़ आपको समझाते हुए चलूँगा कि साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला भी कैसे बना, मैं ये बताऊँगा आपको। साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला जो है sine A cos B plus cos A sine B, और सारी ट्रिग्नोमेट्री जो 2000 ई जो पॉइंट है, ई जो पॉइंट है, ई पॉइंट में मैं ये फॉर्मूले ही आप लोगों को बताऊंगा, आठ पॉइंट मैं समझाऊंगा, A B C D E F G और एच। ये आठ पॉइंट में मैं कंप्लीट आपको ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाने वाला हूँ, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली इन आठ पॉइंट्स में जब मैं आपको पढ़ाऊंगा। ई जो 2017 मेंस का पेपर देखोगे तो यहाँ से 10 क्वेश्चन आए थे 17 मेंस में, प्रत्येक पेपर में तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे और तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे।
आप लोगों को, स्टूडेंट्स को मतलब थोड़ी सी हैबिट होती है, गंदी आदतें थोड़ी सी जल्दी पकड़ते हो आप लोग। जैसे ही कहा गया आपको कि जब भी क्वेश्चन आए SSC स्टैंड इसी स्टैंडर्ड का पूछता है, जब भी क्वेश्चन आए आप लोग उसमें थीटा की वैल्यू पुट कर देना, अपने पास आंसर आ जाएगा। थीटा की वैल्यू पुट की और 2016 तक के पेपर देखोगे आंसर भी आ जाता था, लेकिन अब की बार आ गया 13 theta, 9 theta, 17 theta, 17 theta by two. वहाँ पर आपको समझ में ही नहीं आया कि थीटा की वैल्यू क्या पुट करें और हुआ क्या, आपने बाहर आकर बोलना शुरू कर दिया टफ पेपर आ गया, टफ पेपर आ गया। अगर आप लोगों को sine C plus sine D, cos C plus cos D का फॉर्मूला या इनके फॉर्मूले पता होते तो सारे के सारे क्वेश्चन एक एक स्टेप के थे, वो आप लोग खुद चेक करोगे। जब मैं आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्री कल की क्लास से शुरुआत करूंगा तब आपको खुद को लगेगा यार इतने आसान क्वेश्चन मैं क्यों नहीं कर पाया। उतने आसान क्वेश्चन आप लोग इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि आपको बेसिक नॉलेज था ही नहीं। आप सिर्फ और सिर्फ एक हवा में चीज़ें कर रहे थे कि फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो आंसर आ जाए। फॉर्मूले में नहीं, कोई भी क्वेश्चन आए थीटा का मान 45 डिग्री रख दो, कभी मन करे 60 डिग्री रख दो, कभी 90 डिग्री रख दो <coughs> और इस टाइप से थीटा की वैल्यू पुट करना ठीक है, लेकिन हर क्वेश्चन में वो नहीं होता कि बस आपको यही आए। अगर आपका एक बार, मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, अगर एक बार आपको बेसिक चीज़ें आती हैं सारी की सारी, तब आपको अगर बाद में सीखते हो थीटा की वैल्यू पुट करना, तब तो आपके लिए फ़ायदेमंद है और वो चीज़ें आपके काम भी आती हैं। लेकिन पहले ही आपको कुछ आता तो है ही नहीं, आपने एक तरीका सीख लिया, क्यों? क्योंकि उससे बच्चे थोड़े से इंप्रेस होते हैं कि और ऐसे भी आंसर आ जाए। तो थीटा की वैल्यू पुट करने वाला तरीका सिर्फ एक ही अगर सीख लिया तो मैं हंड्रेड परसेंट आप लोगों को बोलता हूँ प्रॉब्लम आएगी, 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 सिलेक्शन नहीं होगा, नहीं होगा और नहीं होगा। ये वाला जो मैथ्स बैकग्राउंड से है, कुछ लोग मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं है, तो पूरी क्लास को जितने भी लोग देख रहे हैं साथ लेकर चलना पड़ेगा। कुछ लोग मैथ्स बैकग्राउंड से होते हैं, कुछ लोग मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं होते। तो शुरुआत जब मैं करूंगा तो आपको चीज़ें आसान लगेंगी कि सर ये आसान आसान चीज़ें, लंब बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, perpendicular upon base, hypotenuse upon base, ये क्या बता रहे हैं इतनी आसान आसान चीज़ें जिनके मैथ्स बैकग्राउंड है। लेकिन मुझे तो उन लोगों को भी साथ लेकर चलना है जो सिर्फ सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री देखी थी या तो नाइन्थ में या टेंथ में, और ट्रिग्नोमेट्री वहाँ पर देखने के बाद लग रहा था कि अब की बार पास होना मुश्किल है, उनको भी साथ लेकर चलना है। और उनको भी साथ लेकर चलना है जिनको ट्रिग्नोमेट्री थोड़ी बहुत आती है। तो शुरुआत जब होगा क्या, देखो आपके साथ क्या हो, जब मैं पढ़ाऊँगा उस टाइम आपके साथ क्या होने वाला है वो चीज़ें मैं आपको पहले से बता रहा हूँ। और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये वीडियो अगर आप लोग कंप्लीट देखोगे तो फिर आपका ट्रिग्नोमेट्री में आगे पढ़ने का तरीका आपको पता लगेगा कि सर जो पढ़ा रहे हैं उसको किस टाइप से आपको पढ़ना चाहिए। इसीलिए हर क्लास से पहले, चाहे मैं ज्योमेट्री पढ़ाऊँ, चाहे मेंसुरेशन पढ़ाऊँ, चाहे टाइम एंड वर्क पढ़ाऊँ, चाहे टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ाऊँ, हर क्लास से पहले मैं थोड़ा सा उसके बारे में इंट्रो देता हूँ, जिसको हम लोग डेमो क्लास बोल सकते हैं, ताकि आपको पता लगे कि इस चैप्टर को ऐसे पढ़ना है।
तो मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि शुरुआत जब हम लोग करेंगे ए पॉइंट से जब शुरुआत, और SSC हर पॉइंट से क्वेश्चन पूछता है, यहाँ से भी पूछता है, इससे भी पूछता है, और सारी चीज़ें पॉइंट हर एकदम आपके माइंड में पूरी की पूरी ट्रिग्नोमेट्री क्लियर हो जाएगी कि हाँ ऐसे ये होती है ट्रिग्नोमेट्री, और ऐसे ऐसे SSC और ऐसे CDS हमसे क्वेश्चन पूछता है। और जैसे ही चीज़ें एक बार आपको पता लग गई तो आप लोग इससे डर बिल्कुल निकल जाएगा इसका। और जब कंप्लीट पढ़ लोगे, जैसे मैं पढ़ाते जा रहा हूँ वैसे पढ़ लो, अगले पंद्रह या बीस दिन में ऐसा कोई पॉइंट नहीं बचेगा जो मैं आपको नहीं पढ़ाऊँ। और अगले पंद्रह या बीस दिन में आपके ट्रिग्नोमेट्री का कोई भी क्वेश्चन आए, SSC का या रेलवे का या CDS का, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप आईआईटी के क्वेश्चंस भी कर लोगे, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि SSC, CDS और यही तो करना है, इस पर पीएचडी तो हमें करनी है नहीं, यही तो करना है कि हमें तो कंपटीशन का जो क्वेश्चन आ जाए वो हमें सोल्व करना है, वही तो होना चाहिए ना। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम लोग इन पर टाइम क्यों लगाते हैं, कुछ लोगों को लगा कि सर आपने ज्योमेट्री इतनी पढ़ा दी, मेंसुरेशन इतना टाइम क्यों लगा रहे हो, इतने दिन में तो सिलेबस आपको कवर करना चाहिए था। ध्यान रखना, कुछ लोग करते क्या हैं कि जैसे मुझे पता है कि यार ज्योमेट्री के दस क्वेश्चन आने हैं मेंस में, ट्रिग्नो के दस क्वेश्चन आने हैं, अलजेब्रा के दस क्वेश्चन आने हैं, मेंसुरेशन के दस क्वेश्चन आने हैं, तो फिर दस क्वेश्चन आ रहे हैं सौ में से, तो फिर तो टाइम तो लगाना ही पड़ेगा ना। कुछ लोग लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, एलिगेशन के मिक्सचर के लगे रहते हैं, क्वेश्चन आना है एक, लेकिन उसके बड़े बड़े क्वेश्चन उस पर बीस दिन वो कर देते हैं, ख़राब कर देते हैं कि एलिगेशन पढ़ रहे हैं, एलिगेशन पढ़ रहे हैं, बड़े बड़े क्वेश्चन कर रहे हैं, या तो क्वेश्चन लास्ट में पता लगा कि मिक्सचर का तो क्वेश्चन ही नहीं आया, या एक क्वेश्चन आया, दो क्वेश्चन आया, उस पर तो पूरी ज़िंदगी निकाल देते हो, और जो इंपॉर्टेंट है उन पर लगता है कि सर आपने इतना क्यों पढ़ा दिया, है ना। तो ऐसे नहीं सोचा करो, थोड़ा मैं डीप से पढ़ाता हूँ तो थोड़ा तो टाइम लगेगा ही, और आगे वाले लेसन्स में भी लगेगा, मैं पहले से बता रहा हूँ। आपको अगर लगता है कि सर हमें तो बहुत फास्ट पढ़ना है, अभी तीन या चार दिन में कोर्स कंप्लीट होना चाहिए और उसके बाद सात या आठ दिन बाद हमारा पेपर है और उसके चार या पाँच दिन बाद हमारी SSC में ज्वाइनिंग आ जाएगी इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की, अगर ऐसे आप लोग सोच रहे हो तो फिर आपके लिए चैनल सही नहीं है। आप लोग इस चैनल को अनसब्सक्राइब करके किसी दूसरे चैनल पर भी या दूसरे जो भी फैकल्टी जहाँ पर आप, मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि कहीं पर आप जाओ, कहीं पर भी आप लोग जा सकते हो। कैसे पढ़ेंगे हम लोग ट्रिग्नोमेट्री, ये मैं बता रहा था, तो आप लोग जल्दीबाजी नहीं किया करो, जल्दी का काम शैतान का। जितने चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें से आप में से अगर क्वेश्चंस जितना मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ क्वेश्चन, वो अगर आप कर पाओ तो तो फ़ायदा है। मैं ज्योमेट्री पढ़ा भी दूँ, आपको लगे कि सर ने पढ़ा भी दिया और क्वेश्चन भी नहीं कर पाओ तो क्या फ़ायदा। इससे अच्छा मैं आपको पूरे सिलेबस में से तीन ही चैप्टर पढ़ाऊँ ना, जो अच्छे से तो पढ़ाऊँ, और बाद में पढ़ा देंगे, आपका मेंस भी होना है, बाद में भी एग्जाम्स होने हैं, ऐसा तो है नहीं। और टाइम का भी मुझे, मैं बता रहा हूँ आपको, डेली मुझे टाइम निकालने में, आप एक काम करो, डेली आप कोई काम करके देखो, आप डेली कोई खुद काम करके देखिए, आपको थोड़ा सा डेली काम करने में आपको खुद को लगेगा यार आज तो मैं नहीं कर पाऊंगा। मैं डेली आपके लिए टाइम निकाल रहा हूँ, जो मतलब डेली टाइम निकालना बड़ी बात होती है। आप कोई भी छोटा सा काम कर लो कि बीस मिनट मुझे डेली ये काम करना है, आप खुद देखना दूसरे के लिए, किसी दूसरे व्यक्ति के लिए मुझे डेली ये काम करना है बीस मिनट के लिए, एक बार करके देखो एक महीना आप, है ना। मैं क्या बता रहा था आपको, ट्रिग्नोमेट्री में हम आठ पॉइंट से प्रत्येक से एक एक क्वेश्चन पूछते हैं। शुरुआत ऐसा लगेगा आपको कि सर तो ये आसान आसान चीज़ें बता रहे हैं, लेकिन मुझे सभी को साथ लेकर चलना है। मुझे पढ़ाते हुए काफ़ी टाइम हो गया, मुझे पता है कि स्टूडेंट्स को कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आती है। ऊपर वाले जो चार या पाँच परसेंट स्टूडेंट हैं उनको बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी नहीं, कुछ चीज़ें आती हैं और उनको लगता है कि सर टफ टफ पढ़ा दें और बात ख़त्म कर लें, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मुझे सभी को साथ लेकर चलना है, जिसको कुछ नहीं आता उसको भी साथ लेकर चलना है और जिसको सब कुछ आता है उसको भी बताना है कि तेरे को क्या क्या नहीं आता, ये सारी चीज़ें साथ लेकर चलनी है। तो जब मैं कैसे पढ़ना आपको ये चीज़ मैं बता रहा हूँ। जब हम लोग शुरुआत करेंगे ट्रिग्नोमेट्री की तो शुरुआत में ऐसा लगेगा सर ये आसान आसान चीज़ें क्या बता रहे हैं, एक दिन दो दिन, लेकिन जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे आपको खुद को पता लगेगा यार यहाँ से तो मुझे समझ में आना कम हो गया, समझ में आना बंद ही हो गया, सर क्या समझा रहे हैं ये। ध्यान रखना आप लोग ट्रिग्नोमेट्री को एक बार दो बार, जैसे ही मैं बताऊं इन वीडियोस को, जितने वीडियोस हैं आप लोग चार बार देख लेना। शुरुआत में आसान चीज़ें होंगी, धीरे धीरे स्टैंडर्ड बढ़ाएंगे, लेकिन चार बार देख लो, उसके बाद सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोग खुद ही करने लग जाओगे। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। कोई भी जो टॉपिक अभी हम लोग ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रहे हैं, शुरुआत में एकदम आसान लगेगा, अरे समझ में आ गया ठीक है, दूसरे दिन अरे ये भी तो समझ में आ गया सर आसान पढ़ा रहे हैं, लेकिन बीच में जाके आपके पास ऐसा होगा अरे सर ये क्या पढ़ा दिया आप समझ में नहीं आ रहा, इतनी थ्योरी एक साथ बता दी। मैं सब कुछ एकदम पॉइंट आपको बेसिक पढ़ाकर सब कुछ क्लियर हो जाएगा आपके दिमाग में कि ट्रिग्नोमेट्री है क्या, वो पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर इससे डरना शुरू कर दोगे तो दस क्वेश्चन आने हैं, दस के दस में से जैसे दिखाई देगा साइन थीटा, आपको लगेगा अरे मुझे तो ट्रिग्नोमेट्री नहीं आती, छोड़ो इस क्वेश्चन को। और अगर इसमें से डरना शुरू नहीं किया तो मैं लिख कर देता हूं आपको कि 10 में से, मैं ये तो नहीं कर आपके 10 के 10 क्वेश्चन आप आज ही करना शुरू कर दोगे, वो तो प्रैक्टिस के बाद आएंगे, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूं आप लोगों को तो 8 या 9 क्वेश्चंस आप लोग तुरंत अभी अगले 12 या 15 दिन जैसे चलेगा, 15 दिन बाद ही करना शुरू कर दोगे। एक दो क्वेश्चन जैसे प्रैक्टिस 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 होती जाएगी वैसे वैसे वो क्वेश्चंस फिर 10 के 10 होने शुरू हो जाएंगे। तो इस टाइप से आप लोगों को पढ़ना है, ये बात आप लोग ध्यान रखना। तो ट्रिग्नोमेट्री की कल से लेसन्स आने शुरू हो जाएंगे और आप लोग इनको कंटिन्यू पढ़ना इन लेसन्स को, ताकि आपको सही से समझ में आए और सारे लेसन अच्छे से पढ़ना। मैं पहले आप लोगों को थ्योरी पढ़ाऊंगा। अब की बार क्या होगा, ए पॉइंट पढ़ाया हर चैप्टर की तरह, अब की बार क्या होगा, ए पॉइंट पढ़ाया, इसके कुछ क्वेश्चंस भी करवाऊंगा। मुझे हर चैप्टर का पढ़ाने का तरीका पता है कि क्या होता है। मुझे आप लोग ये नहीं बताना कि सर इसको भी वैसे ही पढ़ाओ। ज्योमेट्री कैसे पढ़ाना है, मेंसुरेशन कैसे पढ़ाना है, अलजेब्रा कैसे पढ़ाना है, ट्रिग्नोमेट्री स्टूडेंट्स के ज़्यादा कैसे समझ में आता है वो मुझे पता है। मैं उसी आ, आ, जैसे मैं पढ़ाता हूँ वैसे ही मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा। ऐसे ही बी क्वेश्चन, पहले बी पॉइंट पढ़ाऊँगा, फिर क्वेश्चन सारे सब पॉइंट हम लोग ऐसे ही पढ़ेंगे और फिर मिक्स करके क्वेश्चंस मैं आप लोगों को एक साथ करवा दूंगा, जिससे आपकी थ्योरी तो क्लियर होगी होगी, साथ साथ आपके जो आगे के क्वेश्चंस हैं, जैसे जैसे क्वेश्चंस बनते हैं वो भी सारे क्लियर हो जाएंगे। एक पॉइंट जो है यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, यहाँ से आएगा, यहाँ से ज़रूरी नहीं है या अब तीन क्वेश्चन इससे पूछ लिए, तीन क्वेश्चन इससे पूछ लिए, इनसे क्वेश्चन आना ज़रूरी भी नहीं होता, लेकिन मेरा पढ़ाना ज़रूरी है। मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, मिनिमम मैक्सिमम का क्वेश्चन आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, लेकिन ये पता है कि इससे पक्का पॉइंट आएगा, इससे पक्का क्वेश्चन आएगा, इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, इससे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, ये श्योर है। और जैसे ही मैं कल आपको पढ़ाने की शुरुआत करूं तो आप लोग देखना कि किस टाइप से मैं आपको पढ़ाता हूं, और इसको आप लोग रेगुलर पढ़ना एक दो दिन आसान लगेगा, लेकिन उसको आप छोड़ना नहीं कि सर आसान है चलो छोड़ देते हैं। वीडियो कंप्लीट देखना, पहले मैं बेसिक स्ट्रॉन्ग करूंगा और उसके बाद धीरे धीरे अपना स्टैंडर्ड बढ़ेगा। पढ़ाने का तरीका आप लोगों को मेरा पता है। तो कल शाम को मिलते हैं, कल शाम को छः बजे, तब तक के लिए bye bye, take care, see you. कल शाम को मिलते हैं ट्रिग्नोमेट्री के लिए। आपका इंतज़ार ख़त्म हुआ। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।